Hello students, a very good morning. I am your teacher from Sanskriti Gurukulam School. How are you students? I hope you all are fine. Today I am going to take up subject Hindi. Hindi में आज हम पढ़ेंगे विराम चिन्ह। विराम चिन्ह किसे बोलते हैं बेटा? पंक्चुएशन मार्क। क्या होता है विराम चिन्ह? पंक्चुएशन मार्क्स। हर एक प्रश्न के उत्तर के बीच में या आखिरी में या क्वेश्चन मार्क के अकॉर्डिंग ये लगते हैं, वो क्या कहलाते हैं? विराम चिन्ह। जब हम आपस में बातचीत करते हैं तो बोलते समय हम कहीं रुकते हैं तो कहीं स्पष्ट तरीके से बोलते हैं। वाक्य लिखते समय हम जहाँ रुकते हैं उसे एक संकेत या चिन्ह से बताते हैं। इन चिन्हों को विराम चिन्ह कहते हैं। समझ आ गया? जब हम किसी से बातचीत कर रहे होते हैं तो हम वहाँ बीच में रुकते भी हैं थोड़ी देर, उसके बाद अगर हम स्पष्ट बोलते हैं तो हम कंटिन्यू बोलते जा रहे हैं। वाक्य लिखते समय हम जहाँ रुकते हैं उसे हम संकेत या चिन्ह से बताते हैं। इन चिन्हों को विराम चिन्ह कहते हैं। विराम चिन्ह का प्रयोग यदि उच्च उचित स्थान पर किया ना किया जाए तो वाक्य का अर्थ ही बदल जाता है। उदाहरण देखिए, रोको मत जाने दो। अगर हमने बोला कि इसको रोको मत जाने दो, उसके बाद रुको जा, मत जाने दो, इसमें दोनों में अंतर है। इन वाक्यों में शब्द एक से हैं लेकिन अलग-अलग स्थानों पर एक रुकने के कारण इनका अर्थ अलग-अलग हो जाएगा। कुछ प्रमुख विराम चिन्ह। हिंदी में मुख्य रूप से निम्नलिखित विराम चिन्हों का प्रयोग किया जाता है। पहला है पूर्ण विराम। सबसे पहले हम जानेंगे पूर्ण विराम के बारे में। इस विराम चिन्ह का प्रयोग वाक्य के पूरा होने पर किया जाता है। विराम चिन्ह का प्रयोग हम कब करते हैं? जब हमारा वाक्य का पूरा हो जाता है। जैसे बाहर वर्षा हो रही है, हमारा वाक्य पूरा हो चुका है, ये हमारा पूर्ण विराम लग गया है। अब तुम घर चले जाओ, इसमें क्या है? पूर्ण विराम लग चुका है। तो सबसे पहले हम पूर्ण विराम, पूर्ण विराम होता है जो आंसर या उत्तर खत्म होने के बाद या कोई बात पूरी खत्म होने के बाद जो लगाते हैं उसे हम बोलते हैं पूर्ण विराम। ठीक है। सेकंड है हमारा अल्प विराम। वाक्य के बीच में जहाँ थोड़ा रुकना आवश्यक हो वहाँ हम अल्प विराम का प्रयोग करते हैं। वाक्य के बीच में अगर हम कोई बात कह रहे हैं तो हमें वहाँ पे थोड़ा रुकना है तो वो हमारे अल्प विराम का प्रयोग किया जाता है। जैसे कि ईशान, रवि और नमन घर जा रहे हैं। ईशान और रवि, इन दोनों के बीच में हमें थोड़ा रुकना पड़ेगा क्योंकि हम ईशान रवि एक साथ बोल देंगे तो फिर वो एक ही नाम हो जाएगा ईशान रवि, लेकिन कॉमा लगाना, अल्प विराम लगाना बहुत ज़रूरी है। उसके बाद वह आया, थोड़ी देर बैठा, फिर चला गया, तो वह आया, उसके बाद वो रुक गया, फिर थोड़ी देर बैठा, फिर भी रुक गया, फिर चला गया, तो ये क्या हो गया हमारा अल्प विराम। तो पूर्ण विराम और अल्प विराम में अंतर समझ में आ गया होगा। पूर्ण विराम किसी बात के ख़त्म पूरी फिनिश होने पर लगती है और अल्प विराम हमारा कोई बात में रुकने पर किया जाता है। अब हम आते हैं नेक्स्ट पेज पे।
थर्ड है हमारा प्रश्न सूचक चिन्ह। तीसरा है हमारा प्रश्न सूचक चिन्ह यानी क्वेश्चन मार्क। जिन वाक्यों में प्रश्न पूछा जाता है उन्हें अंत में प्रश्न सूचक लगाया जाता है। जैसे तुम यहाँ क्या कर रहे हो, इसमें प्रश्न मार्क प्रश्न सूचक चिन्ह लगा है। क्या सूरज निकल आया, ये भी क्वेश्चन मार्क वाला है प्रश्न सूचक चिन्ह। तो प्रश्न सूचक चिन्ह तो आपको आराम से समझ में आ चुका होगा। देन फोर्थ है हमारा विस्मयादिबोधक चिन्ह। विस्मयादिबोधक चिन्ह होता है एक्सक्लेमेटरी, डंडा लगाकर और उसमें नीचे पॉइंट लगा होता है। विस्मयादिबोधक चिन्ह का प्रयोग दो स्थानों पर होता है। पहला विस्मयादिबोधक के बाद, जैसे वाह तुमने तो कमाल ही कर दिया, अरे तुम आ गए, इसमें पहले लगा है। लेकिन इन वाक्यों में जिनमें हर्ष, शोक, दुख, आश्चर्य, घृणा आदि के भाव प्रकट होते हैं, जैसे कितना सुंदर फूल, तब लगता है हद कर दिया आपने, तो इसमें भी क्या है, इतने बाद लगा है। अब है हमारा उद्धरण चिन्ह, इन्वर्टेड कॉमा। जब किसी की कही बात को उसके शब्दों में ज्यों का त्यों लिखा जाता है उन्हें हम उद्धरण चिन्ह में रखते हैं। जैसे तिलक ने कहा स्वराज मेरा जन्मसिद्ध अधिकार है, इसमें उन्होंने जो की बात त्यों कर दी है, तो वो किस में आ जाएगा, वो हमारा आ जाएगा उद्धरण चिन्ह में, उद्धरण चिन्ह में ये आ जाएगा। उसके बाद नेताजी ने कहा था तुम मुझे खून दो मैं तुम्हें आज़ादी दूंगा, तो ये वाली बात ज्यों की त्यों रख दी गई तो वो किस में आ जाएगी, उद्धरण चिन्ह में। ओके, तो आपको समझ में आ गया होगा। अब लास्ट है हमारा योजक चिन्ह। अभी हमने कौन कौन से चिन्ह के बारे में जाने, विराम चिन्ह, अल्प, पूर्ण विराम, अल्प विराम, प्रश्न सूचक, उसके बाद हमारा विस्मयादिबोधक, उसके बाद उद्धरण चिन्ह और आखिरी हमारा योजक चिन्ह। दो शब्दों का आपसी संबंध दिखाने के लिए योजक चिन्ह का प्रयोग होता है। इसका प्रयोग और स्थान पर होता है। जैसे हम वे दोनों भाई बहन हैं, अगर हम लिख भी सकते थे वे दोनों भाई और बहन हैं, लेकिन भाई बहन के बीच में हमने क्या लगाया है, डैश, उसको बोलते हैं योजक चिन्ह। जो करो अच्छा बुरा सोच कर करो, जो करो कॉमा अच्छा बुरा सोच कर, अच्छा बुरा के बीच में क्या लग गया हमारा योजक चिन्ह। तो आपको योजक चिन्ह के बारे में भी पता चल गया होगा कब कहाँ लगता है। लास्ट है हमारा निर्देश चिन्ह। किसी बात का विवरण देने के लिए निर्देश चिन्ह का प्रयोग किया किया जाता है। जैसे सदा याद रखिए ईश्वर सर्वव्यापक है, वह सर्वशक्तिमान है। कोई बात याद रखिए, ये बात बोला है, सूरज के पर्यायवाची शब्द है, तब हम डैश लगाते हैं सूर्य, रवि, दिनकर, भास्कर, तो ये किस में आ जाता है हमारा निर्देश चिन्ह में। तो आपको समझ में आ गए सातों चिन्हों के बारे में, पूर्ण विराम, अल्प विराम, कोई प्रॉब्लम तो नहीं हुई, पूर्ण विराम, अल्प विराम, प्रश्न सूचक चिन्ह, विस्मयादिबोधक चिन्ह, उद्धरण चिन्ह, योजक चिन्ह और आखिरी हमारा निर्देश चिन्ह। आइए अब हम इसकी थोड़ी सी अभ्यास कार्य को करते हैं और फिर समझते हैं। इनमें से अल्प विराम कौन सा है? इस पहला वाला विस्मयादि है, दूसरा अल्प है, तीसरा दूसरा है और चौथा पूर्ण विराम है। तो इसका सेकंड वाला आंसर सही है। इनमें से कौन सा सही है? रोटी, कपड़ा और मकान। क्या तुम्हें हिंदी आती है? वाह कितना सुंदर मकान है। बारिश होगी तो हम नहीं जाएंगे। इसमें पहले वाला आंसर सही है, रोटी, कपड़ा और मकान।
तीसरा वाला इनमें से कौन सा गलत है? माता पिता, बड़े बड़े पेड़, चावल चीनी और नमक, या फिर बड़े बूढ़े स्त्री पुरुष। इसमें आंसर होगा हमारा माता पिता भी सही है, इसका आंसर होगा माता पिता। ठीक है, विराम चिन्हों का प्रयोग होता है वाक्य को पूरा होने पर पूर्ण विराम चिन्ह, वाक्य के बीच में जरा थोड़ा रुकना हो तो अल्प विराम, प्रश्नों के अंत में प्रश्नवाचक चिन्ह, हर्ष शोक आदि प्रकट करने वाले वाक्यों में अंत में विस्मयादि बोधक चिन्ह, जब किसी बात को ज्यों का त्यों लिखा जाए वो उद्धरण चिन्ह, दो शब्दों का आपसी संबंध दिखाने के लिए योजक चिन्ह और विवरण देने के लिए निर्देश चिन्ह। सातों चिन्ह के बारे में बता दिया है किस विराम चिन्ह का प्रयोग कहाँ होता है। आई होप आपको कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी। इसमें क्वेश्चन आंसर्स है नहीं, आपको प्रश्न उत्तर नहीं याद करना है, बट चैप्टर को रीड अच्छे से करना है और इसके चिन्हों के बारे में अच्छे से समझना भी है। ओके स्टूडेंट्स, और आपको अपनी बुक फिल भी करना है। Thank you so much. Stay home, stay safe. घर पर रहें, सुरक्षित रहें।